लगे आप आप को है आपको इजित करने की जरुमत इज़िये नहीं है कि इसका मतलब यह है कि गीत आपको बाद में सुनाने का बादा उन्होंने किया है और बादा अगर बहुत ज्यादा फुर्फूरत हो तो उसका इंकजार कर लेना चाहिए अब उस पनकार के पाहूल बनाना चाहता हूँ आपको फुर्फा सजीदा करना चाहता हूँ दोस्तों आप ते सारी राद मुशारा सुना है लेकि अगर मैं मुशारे के हमारे से बात करूं तो आप यह समझे जिए कि इस मुशारे में एक ऐसे शायर को आप मैं सुना है जिनोंने अगर एक हमारे से तारू को आप पर आप stopsuchen पर दरखंडर के हैसीं से उनकी कुरे मुल् music हे ही और अगर जब ऊब और निवूंस रृटिंग कर रहे होते हैं जब ओर कोी Judy फुना रहय है आ। टो ऑपकी इंद्र कोई एक कशिर सुना रहे होते हैं तो ऐसा रखता एक हाला थे हाज़रा पर तत्सरार और तरही है तो तस्रीक लाएंज और अपने कलाब से रबास है तरहाँ पे डाक्टर माजी देखे सलाम अलेकूम अज़राइख एक बहुत मशूर शेर है के मैं अकेला ही चला था जाने बे मन्जिल मगर लोग साथ आते गए और कारवा बनता गया आज मुशायरे में ये हुआ के मैं अकेला ही चला था जाने बे मन्जिल मगर लोग साथ आते गए और कारवा घटता गया तमाव शोरा ने अपना कलाव पढ़ा चले गए बड़े शायरों के ये बात होती है कि उनकी बात नाजिम मुशायरा मानता है मैं सबसे छोटा शायर हूँ सबसे कम इल्मादमी हूँ इसलिए मुझे इस वक तक रोके रखा लेकिन अबात भाई माशालला आप भी स्टेज़ पर नहीं है मैं अबात साब को एक बात ये बता देना चाहता हूँ अपनी महबत से कि अगर आज के मुशायरे से नद्वे को निकाल दिया जाए तो पांच सो सामई भी मुशायरे में नहीं बेंगा जो हकीकत है उसका इतराफ करना चाहिए बहुत खुबसूरत मुशायरा हुआ मैं सिर्फ आप से बात करूँ कुछ मेरे नौजमान जिने में सूरतों से जानता हूँ मेरे नद्वे के कुछ एहबाब मेरे बुजर्ग मेरे भाई मेरे एहबाब जिने में सूरतों से जानता हूँ मुशायरों में देखता हूँ मेरी उनसे गुजारिश है के खुदा के लिए वो अपने लड़ी होने का थबोट दे शाइरात को देख के आप इसे बाहर ना होना चाहिए यह हमारी तैजीभ नहीं है मुशाइरा हमारा तैजीभ इदा रहा है तफरी का सामान नहीं है मुशाइरा बै Sand Smith Bazi का नाम नहीं है आप एक जुमला आप कहें एक मैं काओ बस अब मैं कुछ कुछ ताखिनी करूंगा अगर आपने महबते महबतों से सुना तो मैं सुनाओंगा नहीं तो देर बहुत होगी दरी क्या वो जाने दीजे नहीं जाने दीजे मैं आप से वो खाता हूँ मैं कुछ ऐसा नहीं करता जो बहुत से लोग करते हैं मुझे सिर्फ आपकी महपते दर्कार है मुझे बहुत पढ़ता हूं मुझे बहुत छोड़ता हूं मुझे भी जरॉरत नहीं कुछ इस वक्त में ऐसा हो जाए कि ये रहे कि अदब ये तैजिवी इदारा मुशायरा मुनकिद हुआ और यहां से हम कुछ लेकर गए मैं आप से कुछ हासिल करके गया अजासत है आप सब की बस आपकी मुपते मिलें पता नहीं क्या क्या मूड था आई बाद बाई पढ़ने का सब खत्म सा हो गया लेकिन अब मूड बनाएंगे आप सब लोग तो पढ़ों दरिया को सुखाने से मिया कुछ नहीं होगा बहुत शुक्रिया कोई सीटी की आवाज नहीं आनी चाहिए बहुत सीटी यां बजाएंगे आपने शायराग को देते लेकिन मेरी तैजीम ये इजाज़त नहीं देती ये मैंने अपने बड़ों से ही सीखा आप से ही सीखा वोई बात मैं कह रहा है दरिया को सुखाने से मिया कुछ नहीं होगा सूरच को बुजाने से मिया कुछ नहीं होगा महफूस करोणों के दिलों में है ये सुने महफूस करोणों के दिलों में है ये सुने कुरौान जलाने से मिया कुछ नहीं दो बुरुवान उज्जद बहुत शुक्रिए आदा आदा मैं पढ़ूंगा बिल्कुल दुबारा अभी तो मैं खुद को लाइन पर ला रहा हूँ उसके बाद फिर आप से बाते हुआ दरिया को सुखाने से मियां कुछ नहीं होगा सूरच को बुजाने से मियां कुछ नहीं होगा महफूज करोणों के दिलों में है ये सुन ले कुरान जलाने से मियां कुछ नहीं होगा बड़ी दौहाई दी गई ये लखनव है यहां की तेजीव है लेकि तेजीव को हमने खुद खत्म कर दिया थेजीव को कोई अढ़णी थोड़े खत्म करने आए गा हमने अपनी तेजीव को खुद खत्म किया है और अरल्ला त,'' रॉज़ के जब तुमारे आमाल खराब हो जाएंगे तुम पर जालिम कोम मसलज़ कर दी जाए थै बाटशपे को भी तो वजीर आजम ALL Yong ताला नहीं बनाया था ना उसके हुखम के बगहर तो कुछ नहीं होता लेकिन नामाल खराबते तो जालिम को हमारे सर पे बिठा दिया जिए महफूस करूणों के दिलों में है ये सुन ले देखे मोट बनता जा रहा है मेरा महफूस करूणों के दिलों में है ये सुन ले कुरान जलाने से मियां कुछ नहीं होगा सुरज को सुखाने से मियां कुछ नहीं होगा किरदार बनाओ तो कोई बात बनेगी किरदार बनाओ तो कोई बात बनेगी शाहों के घर आने से मियां कुछ नहीं होगा दरिया को सुखाने से मियां कुछ नहीं होगा बहुत शुक्रिया मैं पस्मे तो मुशायरों में नहीं खाता इसलिए के ज्यादातर जो लोग खस्मे काते हैं वो जूटी खस्मे काते हैं लेकिन मैं इमान की बात कह रहा हूँ के वाकी आज के मुशायरे के जीनत आप सब है अगर आप जैसे महबत करने वाले हूँ तो इस जबान को कोई नहीं मार सकता देखिया हजरात सच बोलने दीजिए हम लोग शौरा तो कुछ पैसा भी लेते हैं रकम भी लेते हैं लेकिन आप अपना वक्त लगाते हैं खर्च करके आते हैं अगर आपको सलामत रखे ये मुशारा का एक बड़ा इल्कलाव है कि अर्दु तहजीब के इस इदारे में जहां शराब की तारीफ होती हैं आयाशियों की बाते होती हैं औरतों के जिसमों की बाते होती हैं अब्दू लिल्लह मुझे इस बात पर फखर है लेकिन आपका भाई एक शेर कहता है कभी आपके भाई ने आपसे अलग बात नहीं की जब नद्वे पर गुस्ताखी किती हुकूमत ने उस वक्दी अलीमी आलायर रह्मा के सिलसले में नद्वे के सिलसले में सिर्फ मैंने शेर कहे थी मुझे हिम्मत बहुत है आपकी दूआ से और और हिम्मत मिले पेश करता हूँ मुलायदर की जए सब ये किरिदार की बदौलत है ठोकरों में तेरी हुकूमत है शरीकों जो जो भी बाबरी मस्जित की शाहधत में अबार बाई शरीक था उसका बत्तरीन अंजान हुआ बस मीडिया दिखाता नहीं मीडिया क्यों दिखाएगा के वो आपका नहीं सब ये किरिदार की बदौलत है ठोकरों में तेरी हुकूमत है फैसला हो गया गलत लेकिन उसकी बाकी अभी अदालत है देखे ऐसे नूरानी शक्स ने मेरा इस्तक्बाल किया इससे मेरी बड़े कुछ नसीबी क्या हो सकती है बहुत बहुत शुक्रिया आपका सब ये किरिदार की बदौलत है ठोकरों में तेरी हुकूमत है फैसला हो गया गलत लेकिन उसकी बाकी अभी अदालत मस्जिद हो कि मस्जिद अक्सा हो कि अभी दिल्ली में एक मस्जिद शहीद हुई थी मस्जिद नूर मेरे बज़र्गो उलमा कराम दानिश्वर हजरात ये तमाम मसाजिद मेरे आखा के उमतियों के लिए हैं जो नमाजे पढ़ते हैं हर मुस्जिद अपनी में एहनियत रखती है पेश करता हूं मलाइज़ कीज़ेगा होसले की बात करनी है फैसला हो गया खलत लेकिन उसकी बाकी अभी अदालत है जो विरासत में हमने पाई है वो हदे खत्म हो नहीं सकती जो विरासत में हमने पाई है वो हदे खत्म हो नहीं सकती साज़िश लाक हो यहां माजिद मस्जिदे खत्म हो नहीं सकती बहुत शुक्री आदाब, बड़ी नाए, अगर एक शेर भी जूट कहूं तो दाद ना दीजेगा, और अगर सच बात कहूं, तो मेरा हक है आप पर किया आप मेरे लिए दौाए खेर करें, बस यही है, सब कुछ अता कर दिया, आपकी दौाओं से, कुछ नहीं जानता, तब सब कुछ अता कर दिया खुदा ने, पूरे 33 साल हो गए, मुशारे पड़ते हुए, 34 साल चला है, 33 सेकिंड का भी कोई भरोसा नहीं, अगर उसकी आता ना हो, जो विरासत में हमने पाई हैं, वो हदें खत्म हो नहीं सकती, साजशे लाक हो यहां माजिद, मस्जिदें खत्म हो नहीं सकती, बहुत शुक्रिया, और आगे बढ़ते हैं, दुनिया का पहला मुल्क है जापान, जिसमें आप हिजाब नहीं कर सकते हैं, दुनिया का पहला मुल्क है जापान, जिसमें आप पुरान की तालीम नहीं दे सकते हैं, दुनिया का पहला मुल्क है जापान, जिस में पुरान करीम के साथ बुस्ताफि की गी उस हवाले से पेश करता हूँ एले इल्म दानिश के मजमाह है मुझे कहने दीजिए अल्ला ताला का आजाब आया और जुमा के दिन आया कयामत जुमा के दिन आया कयामत सुखरा थी हमारा मसला ये चे के हम पढ़ते हैं एमद हैसन صاحب तकरीर करके चले गए अन्नहाजा़ ले के हवाले से गर वो पढ़ा करतें फेसबूड देखा करतें तो मेरी अशार भी फेसबूड पर देखतें के अन्नहाजा़ ses पहले दिन की तहरीक से आज तक की तहरीक पर मैं रोज चार शेर कहता हूँ और अलम्दुलिल्ला तब भी चार शेर कहे जब अन्ना हाजारे ने अपनी तहरी खत्म करके मोदी के गुनगाने शुरू कर दिये सिर्फ आपके भाई ने कहे शेर किसे ने नहीं कि जिसने सांसे हमें अता की है उससे हम लो नहीं लगाते हैं जिसने सांसे हमें अता की है उससे हम लो नहीं लगाते हैं भूल बेटे हैं हम खुदा का कलाम जल जले इसलिए भी आते हैं बूल बेटे हैं हम खुदा का कलाम जल जले इसलिए भी आते हैं चार मिस्रे और पेश करता हूँ जापान एमबेसी को मैंने उनकी जबान में भी भेजे अंग्रेजी में भी हिंदी में भी अर्दू में भी एक चैलेंग मैंने पेश किया है जापान एमबेसी को जापान को अगर खत्म होने से बचाना है तो मैंने कहा कि ये चार मिस्रे मेरे याद कर लो और इस पर अमल कर लो अधाब भूल गया पता नहीं क्या पढ़ रहा है नहीं मैं तो कुछ दूसरी दुनिया का आदमी हूँ मैं अलिमिया के सिलसिले का आदमी हूँ जिसने सांसे हमे अता की है उससे हम लो नहीं लगाते हैं भूल बैटे हम खुदा का कलाम जलजले इसलिए भी आते हैं खेरियत इसमे है के तौबा करे खेरियत इसमे है के तौबा करे वरना इनसान डूब जाएगा अब भी खेरियत इसमे है के तौबा करे वरना इनसान डूब जाएगा अब भी कुर्ण को गर नहीं समझा सारा जापान डूब जाएगा आदा बहुत शुक्रिया पढ़ता हूँ खेरियत इसमे है ठीक है ना इबाद भाई काम ठीक हो रहा है देखे मैं आपके मुशायरे का काम भी कर रहा हूँ और दीन का काम भी कर रहा हूँ जी दीन हमें मिलेगा तब दुनिया मिलेगा हमारा मसला यह है कि हम एक के आगे सर नहीं जुकाते हैं पूरी दुनिया के आगे सर जुकाते हैं एक के आगे सर जुका ना आ जाए, पूरी दुनिया आपके सामने सर जुकाए खेरियत इसमें है के तौबा करे, वरना इनसान डूब जाएगा अब भी कुर्णा को गर नहीं समझा, सारा जापान डूब जाएगा बहुत शुक्रिया अजरा, अल्ला सलामत रखे आप सब लोग, मूड बना दिया एक छोटे शायर का, एक तालेब इनका मूड बना जाएगा, अल्ला वाले तो चले गए, मैं एक गुनेगार हूँ, लेकिन अब जैसा भी हूँ, बारा लाप कम अब भी कुरहा को गर नहीं समझा, सारा जापान डूब जाएगा आखिर के चार मिसरे, उसके बाद गजल पेश करोगा, आपको मालूम है क्या क्या हो रहा है, हमें मालूम हैं, इसलिए के मीडिया तो आपका है नहीं, मीडिया तो उनका है, जिनका ये पूरी दुनिया बजाहिर है, हाला के दुनिया तो दुनिया वालों की है, और दुनिय मुकदस की अजमतों को तोड़ने के बाद गिराने के बाद महां मैं खाना बनाया जा रहा है और पूरी दुनिया देख रही है मुझे माफ कीजिए दुनिया में 55 से ज़्यादा इसलामी मुल्क है सब के सब के चुप है इसलामी मुल्क नहीं है बलके सलामी मुल्क है जो एक शैतान को अमरीका को सलामी देते है नतीज़ ये हो रहा है कि आपके साथ क्या हो रहा है तु तु बड़ा ही करीम है मौला गोम गंगीन की हिफाज़त कर सुनिया हादरा तु बड़ा ही करीम है मौला गोम गंगीन की हिफाज़त कर जंग इसलाम दुश्मनों से है तु फलस्तीन की हिफाज़त कर जंग इसलाम दुश्मनों से है तु फलस्तीन की हिफाज़त कर बहुत शुक्री हादराद अब मैं घजल पर आ गया हूँ तमाम सियासी लोग मेरे महबबत करने वाले हैं सब मुझे चाहते हैं लेकिन अभी हमारे एक शायर है विचारे अल्ला ताला उनको खुश रखे वो एक बड़े दर्जे पर चले गए उनको बड़ा दर्जा दिया गया लेकिन मैंने एक बड़े मजمे में एक बात ये कही हकूमत ले किया कि अरबी फार्सी अर्दू इंवर्सटी बनाई जा रही है जब उन्होंने नाम बताया तो अरबी फार्सी अर्दू इंवर्सटी का नाम है हबाद Month magic whereby माननe वर काशिराम मेरे लिए दुआए खेर कीजे कि मैंने दस हजार के मजमे में ये कहा कि जब अलीमिया नद्वी का नाम मौजूद है उस उनिवर्स्टी में तो किसी और के नाम की क्या जरूरत थी इस सदी में इतना बड़ा नाम होते हुए और लखनों में होते हुए मानने वर काशेगा हाला कि कुछ लोग बुरा लगा होगा लेकिन मैं अल्ला के लिए बात कह रहा हूँ लियाज़ किसी के बुरा लगने का मुझे कोई खौफ नहीं इनको उधर नीचे बेख देजएगा बेख देजएगा और लाहल पढ़िएगा उसके बाद मेरी तरफ देखे अब मतला सुन लीजएगा अजरा आईए मेरी तरफ फिर वही फैसला साथ साल के बाद और मतला पेश करता हूँ माई उसी हमारे मख़भ में कुफ रहे है समात फरमाएं मैं डूप के पढ़ रहा हूँ आप डूप के सुन लीजे तो मजा आगा लाक खौफ तारी हो जलजलों के आने का लाक खौफ तारी हो जलजलों के आने का सिलसिला न चौड़ेंगे हम भी घर बनाने का सिलसिला न चौड़ेंगे हम भी घर बनाने का लाक खौफ तारी हो जलजलों के आने का बहुत शुक्रिया इस मतले पर आपने उतनी दाद नहीं दी जितनी मुझे तवक्त थी लेकिन चलिए अब दूसरा शेर पेश्ट करता हूँ क्या बात भाई ये नाजिम उशारा भी चला गया कमाल कोई बात नहीं मुझाही दीन के दर्मियान एक खादे मौजूद है लाके खौफ तारी हो जलजलों के आने का सिलसिला ना छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का हर शेर में इंशालला इसलाम का फलस्फा, हदीस का हवाला, पुरान की आयत का हवाला मिलेगा यही मेरा इमान, यही मेरा आकिदा और यही मेरी शायरी करने का जजबा कामियाब करती है फैसलों की मजबूती मुलाइजा की जगादा कामियाब करती है फैसलों की मजबूती दिल में होसला रखिये कष्टिया जलाने का कामियाब करती है फैसलों की मजबूती दिल में होसला रखिये कष्टिया जलाने का सिल्सिला न छोडेंगे हम भी घर बनाने का बहुत शुक्रिया सुनीगा चौदा सो साल के चौदा सो साल पहले मेरे सरकार महां तश्रीफ लेगे जहां जिबरेली अमीन ने कहा कि मेरे बस की बात नहीं मेरे पर जल जाएंगे चौदा सो साल के बाद हमारा साइंस न पहले आसमान पर गया बताना ये है कि ये साइंस कुछ भी नहीं है मेरे सरकार के पदमों की धूल की बरकत है और साइंस कुछ भी नहीं है देखेंगे चौदा सो साल पहले का वाकिया चौदा सो साल बाद का वाकिया दो मिस्रों में तारीख बयान करने की कोशिश करता है गुनेगा वो अजीम शख्सियत हमको याद आती है बलाएदा परमाएजरा वो अजीम शख्सियत हमको याद आती है जिकर जब भी होता है आसमा पे जाने का जिकर जब भी होता है आसमा पे जाने का सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का इतनी बड़ी तादाद वुलमाँ बलके कुछ असातिजा भी मौजूद है हुफास मौजूद है अल्ला ताला ने मुझे क्या वक्त अता किया है कैसे आला सामाई न अता किया है मुझे एक तालेब इल्म को इतने एहल इल्मता कर दिया पेश करता हूँ मराइज़ कीज़ेगा शेर बुखारी शरीफ में है मेरे सरकार फरमाते हैं कयामत तक के लिए दो चीज़े छोड़ कर जा रहा हूँ अधिस और गौरान हजरात हमने दोनों को छोड़ दिया पूरी दुनिया ने हमें छोड़ दिया हम सोचते ही नहीं कि पूरी दुनिया ने हमें क्यों छोड़ दिया हमने दोनों को छोड़ दिया पूरी दुनिया ने आमें छोड़ते हैं समझना तो पड़ेगा अगर आप मुझे शायरे में आए कुछ साथ लेके तो जाना पड़ेगा कि कुछ मामला है कुछ गड़बड़ी है जिसे दूर करने है सिलसिला ना छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का तुम हदीस औ कुर्वां में राहा खेर की ढूंडो मलाज़ फरमाएं जरा तुम हदीस औ कुर्वां में राहा खेर की ढूंडो खत्म हो चुका है बाब अंबिया के आने का खत्म हो चुका है बाब मैं जजबाती हो गया होने दीज़े जजबाती ये जजबाती होना भी आपके आखरत में काम आएगा इंशालो तुम हदीस औ कुर्वां में राहा खेर की ढूंडो खत्म हो चुका है बाब अंबिया के आने का सिल्सिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का अल्ला ताला कोई काम ले ले अल्ला ताला ने मुझे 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 शेर का इस्ट्रेज दिया है तो अल्ला ताला इसके जरीए कोई काम ले ले जब हम आखरत में दुबारा उठाए जाएंगे ताय जाएंगे कान नाक जबान हर चीज़ से सवाल होगा मुझसे सवाल होगा माजिद मैंने तुझे शेर कहने के सलायत दीती तुने लोगों को गुमरा किया कि मेरा पैगाम दिया मुझे जवाब देना होगा दूआ कीजे कि में महाँ जवाब देने में काम्याब हो जाए पुल्सरात में काम्याब हो जाए जवाब देने के अभी मैं बिवन्डी एक मुझारे में गया था शैदी टीम पर आएगा आप देखिएगा अल्ला करे मेरा जुम्ला देदा बिवन्डी में दो मुसल्मान लड़े अभाद भाई और शिर्फ सेना का M.L. बना दिया वो M.L. मुझे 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 ठायरे में फस्स गया इत्तफान मेरे पढ़ने का लख आया तो मैं ने पढ़ते पढ़ते उसे दीन की दावट दे दी और दसाजार के मजमि से दूआ पर दि कि अल्लामिया मैं इसे दीन की दावत दे रहा हूं तो फिक आप दे देना ये आए गई टीवी पर तो जिसका जो काम है वो कर दे बाकिए उसमें चाप बढ़ दे एक शक्स है जो मुसल्मान नहीं उसने किताब लिखी है सो बड़े इनसान लिखने वाला मुसल्मान नहीं लिखने वाला यहुदी और उसने पहला नाम मेरे सरकार का रखा सबूत पेश करता है गुनेगार तालिबेल के उसने पहला नाम मेरे सरकार का क्यों रखा आखिर मजमे तक अगर मैं इमान की बात कर रहा हूं तो मेरे लिए दूआ कीजे मुझे नावाज ये गा जिसके फैज से सारी काइनात रोशन है मुलाज़ कीजे का अगरा जिसके फैज से सारी काइनात रोशन है काम कर रहा है वो बक्रियां चराने का काम कर रहा है वो बक्रियां चराने का जिसके फैज से सारी काइनात रोशन है काम कर रहा है वो बक्रियां चराने का सिल्सिला न चोड़ेंगे हम भी घर बनाने का सुम्हान अल्लाः क्या दीन अल्लाः ने अता किया क्या रसूल अता किया सुम्हान अल्लाः एक लफ़ हजरात इंतकाल उसके माने मुन्तकिल होने के मलिक जादा साब बैठें ये बच्चे को बढ़ाते हैं मुन्तकिल होना लेकिन डेथ है मर जाना उसमें हमें लफ़ इंतकाल इस्तमाल करते हैं लेकिन जब मैं ये शेर कह रहा था तो मेरे आका के एक हदीस मेरे सामने से गुजरी नजरों के सामने से आप फरमाते हैं इमान वाला तो कभी मर नहीं सकता इमान वाला कभी नहीं मर सकता मैंने दुआ की कि अल्ला ताल ने शेर कहला दे अल्ला ने शेर बेट दिया मुलाइदर कीजेगा इसलाम का फलस्फा पेश कर रहा हूँ मर के भी नहीं मरते हम जगा बदलते हैं शरीकों सब लोग अगर मैं आपके बात कह रहा हूँ मर के भी नहीं मरते हम जगा बदलते हैं खाब देखते रहना तुम्हा में मीटाने का मर के भी नहीं मरते हम जगा बदलते हैं खाब देखते रहना तुम्हा में मीटाने का सिलसिला ना छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का बड़ी नायता आपके बहुत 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 शुक्रिया हम गजल के मक्ते पर आ गया हूँ और वही बात कि जहां से शुरू हो ता महीं अफ्ताम करूंगा आपकी दूए से मैं भी ठीठा खुबसूरत आदमी हूँ जाहरे बचसूरतों पे शायरात मरती है तो खुबसूरत पे तो बहुत मरती हूँ लेकिन मुझे मालूम है कि मेरी जिन्दगी क्या है मेरी जिम्मेदारी क्या है मुझे मालूम है कि किर्दार बचा के रखना है अगर तुम मुसल्मान हो मेरी जिम्मेदारी है इस से नहीं हटेगा आपका भाई बस आप दूआ करते हैं सिलसिला ना चोड़ेंगे हम भी घर बनाने का मेरे सरकार तश्रीफ ले जा रहा है थे बाप भाई एक बुड़ी नजर आई बहुत ज्यादा वजन था उस पर मेरे सरकार तो रहमत लिलालमीन है आपने का बड़ी बी अगर अगर इजाज़त दो तो ये वजन मैं अपने सर पे रख लो बड़ी बी बहुत खुशी हूँ उन्हों ने का तुम मुझे नेक आदमी लगते हो मैं तुम एक बहुत अच्छी बात बताऊंगी सरकार ने वजन सर पे रखा बड़ी बी को घर पहुँचाए चलने लगे बड़ी बी ने का तुम मुझे बहुत अच्छे कि तुम उसके हुआ हो दाए सरकार ने का बड़ीबी आप शही चलने लगे बड़ीबी ने का तुम बहुत नेक इंसन लगते हो तुमने अपना नाम ने बताया मेरे सरकार ने कहा बड़ीबी में वही मحمد हो जिसका आप खिर कर रहे ल्ला हुआ अक्बर और हज़रात जो होना था वही हुआ बड़ी भी भी कद्मों में गिर गर रो एमान ले आई बताना ये है कि इस पूरी दुनिया को जो इसलाम को देशतगर्दी के हवाले से तक्षीर करना चाते कि इसलाम अखलाक और महबत की तल्वार से पहला देशतगर्दी की तल्वार से नहीं पहला सिलसिला न चोड़ेंगे हम भी घर बनाने का कामियाब होते हैं ऐसे लोग ही माजिद सुने का अगरा कामियाब होते हैं ऐसे लोग ही माजिद जो दिलों में रखते हैं दर्दी जमाने का जो दिलों में रखते हैं दर्दी जमाने का सिलसिला न चोड़ेंगे हम भी घर बनाने का बहुत शक्रिया अजराग अजिए ठीक है ठीक है नहीं बिलकुल मैमानदारी भी होगी इंशालिया जी ये अजराग जा रहे थे पांच मिनिट के लिए और रुप जाते तो मुझे और खुशी होती हैं नहीं चोटे भाई की बात बड़े भाई मान लेते हैं तश्रीफ रखिये रहा घरवालियों का सवाल तो वो तो इशा के बात से ही आपके इंतजार कर रही हैं जी उसका मेरे साथ भी यही है कि पूरी रात इंतजार होता है तब अगले दिन में पहुँचता हूँ गिले शिक्वे होते हैं पिर उन्हें बताता हूँ कि मैं लखनों गया था नदवे के अलमा और उफास के दरम्यान शेयर पढ़े वो भी खांदानी है तो वो मान जाती है मुलाइदे कीज़े क्या माहौल बना दिया हाँ वो हमारे सियासी लोग थे चले गए अइबाद भाई आपको और ताकत दे फिर खपरस्तों से लड़ने की ताकत दे और आप एलेक्शन में आएं तो आपको फत्ह नसीब फरमाए लेकिन मेरी एक गुजारिश है कि इतने बड़े मजमे में मैं आपके लिए दोगा करा रहा हूं कि आप एलेक्शन में आएं यकिनान आप आएंगे आप जीतें यकिनान आप जीतेंगे लेकिन इन मासूमों को ना भूलना इसलिए कि ये मासूम सिर्फ महबत से बोलने पर ही बहल जाते हैं काम करो ना करो सिर्फ महबत से बात करो ऐसी मासूम कोम हैं मुसल्मान के सिर्फ वादे करते हैं महबत से बोल लेते हैं उसे ही में बहल जाते हैं काम कोई नहीं करता मतला पढ़ता कोई भी पार्टी हो माफ कीजेगा मुझा हम लोगों को सताने का मैयार एक है शरीक हो अजरा हम लोगों को सताने का मैयार एक है चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है दूआ कीजेगा फिर कुर कल्यान सिंग या अमर सिंग नहां खुसा है आपके हैं फिर पार्टी को खत्म कर देंगा दो शैताने का हम लोगों को सताने का मैयार एक है चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है आईना दिखा रहा हूँ इस सदी के एक वली का और वली मैंने क्यों कहा ये उलमा बैटे है उफास बैटे है हदीष की तमाम किताब मौतबर हैं अबने माजा में उस शख्सियत का जिकर हुआ है अरब पती घराने का आदमी होगा जब देखेगा कि पूरी दुनिया में इसलाम के खिलाफ साजिशे हो रही अरब पती आदमी अपने घराने को छोड़ के इसलाम के खिलाब जो साज़िशे कर रहे हैं उनसे लड़ने के लिए निकलेगा इबन माजा पहाड़ों में छुप जाएगा पूरी दुनिया उसकी दुश्मन हो जाएगी और इबन माजा में ये लिखा है के पूरी दुनिया कहेगी अमीरूल मुमिनीशे अमीरूल मुमिनीं कौन? मुल्ला अमर आपको मालूम है मुल्ला अमर कौन है? मुल्ला अमर वो मुझाहिदे जंग में इनकी एक आँख जखमी हो गई थी तो हाट से आँख निकाल के फेट दी और फिर जंग करता रहा ये शक्स है इन शैतानों के कहने से कोई देशतगर्द होता है शैतानों के कहने से कुछ नहीं होता उस वली का आपको चेहरा दिका रहा हूँ जिसका जिकर हदीछ के किताब में चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है लगता है उस कबीले मे जीदार एक है शरीगों अजरा लगता है उस कबीले में जीदार एक है इस पार बेशुमार है उस पार एक है अधा बहुत शुक्रिया लगता है उस कबिले में जीदार एक है इस पार बेशुमार है उस पार एक है बहुत ठक गया हूँ मैं इसलिक ठकने से ज्यादा मेरे कुछ मामला जजबाती हो जाता है पुरान करीम के एक आयत के हवाले से शेर पेश करता हूँ लोग कहते हमें रहनुमा ने मिलता है रहनुमा मिलता है तो कैसा मिलता है वोटर हम है जैसे हम है ऐसे हमारे रहनुमा है Allah हमें अच्छा कर देगा तो अच्छे रहनु में बनाएं बढ़के हुए हैं हम तो खुद अपनी खताउं से अपनी खताउं से बढ़के हुए हम तो खुद अपनी खताउं से एक खुदा, एक किताब, एक रसुल, एक बढ़के हुए हैं हम तो खुद अपनी खताओं से वरना हमारा खुदा, एक रसुल, एक है एक शेरोर आदाब, खुश रही है एक खुधार, भाई, एक शेरोर और सुन लिजिए करबला के हॺाले सेलाको करोडो शेर कहे गे और कियामत तक करोडो शेर कहे जाएंगे एक शेर पेश करता हूँ हमारे माषरे में भी हुसैन और यजीद है पहचान की ये कौन क्या है बैत तलब बदलते रहे कर्बला के साथ अपनी जगा हुसेन का इंकार एक है अपनी जगा हुसेन का इंकार एक है चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है यह गजल भी मेरी काफी तवील है लेकिन मैं इसे मुक्तसर कर रहा हूँ इसलिए के मुझे मालूम है जो गजल आपको सुनी है मुझे सुनानी ही है इसलिए के जब इतनी महुबस से लोग कहें तो सुना देनी चाहिए आपकी दूओं से मार्किट में मेरी 50 से ज्यादा कैसिक मौजूद है लेकि मुझे इस बात पर फखर है मैं आपका छोटा हूँ के एक कैसिक में भी आप तकब्र का कोई जुमला नहीं सुनेंगे इसलिए के मुझे मालूम है जिस दिन मैंने तकब्र किया है वो मेरा आफरी दिन होगा तकब्र सिर्फ ला की जात को है मुझे नहीं सामान तिजारत मेरा इमान नहीं है बहुत शुक्रिया अबाद बढ़िया हो गया ना मशारा सबसे ज्यादा हलाल की मैं खा रहा हूँ सामान तिजारत मेरा इमान नहीं है सामान तिजारत मेरा इमान नहीं है हर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है अरदर पे जुके सरी मेरी शान नहीं है बहुत शुक्रिया हमारी बेहने भी आई थी काफी तादाद में दो ती नभी भी बेटी है यह हमारी माए बेहने हैं जो हमारा माशरा बनाती है हमारा घर बनाती है अगर एक बच्चे की परवरिश इसलामी नुक्ते नजर से आपने कर दी तो एक जिहाद का सवाब है हर लवज को सीने में बसा लो तो बने बात मलाई देखिए हर लवज को सीने में बसा लो तो बने बात ताको में सजाने को ये पुरौान नहीं है बहुत शुक्रिया हर लफजे को सीने में बसा लो तो बने बात ताको में सजाने को ये पुरौान नहीं है हर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है आप ही का शेर आप ही का शायर आप ही की नजर करता हूँ कोई अकात नहीं मेरी जर्रा बराबर अली बेते नहीं जानता लेकिन पूरी दुनिया में जहां अर्दू है वहां मैं गया और मैं नहीं गया तो मेरे शेर गया मेरा तो कुछ नहीं है इसमें सबाब का है उसकी अताय उसने कुन कह दिया और हो गया आलाह मेरे रिस्क की बरकत ना चली जाए ना चली जाए दो रोज उसे घर में कोई महमान नहीं है अर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है बहुत शुक्रिया, बड़ी नाय फिर महीं आता हूँ जहां पहले, जहां से शुरू किया था एक मौलाना तक्रीर कर रहे थे और फर्मा रहे थे कि अल्ला का नाम लेकर दरिया में उतर जाओ तो दरिया रास्ता दे देता है उदर एक शख्स था जो रोज नदी में इस पार से उस पार जाता था मुसल्मान नहीं था उसको बड़ी परिशानी होती थी कभी कश्टी मिली कभी नहीं मिली उसने का मेरे तो मज़े आ गए मौलाने क्या बार बता दी सुवान अल्ला सिलसिला शुरू हो गया आने जाने का काफी दिन के बाद वही मौलाना जिन्होंने तक्रीर की थी वो दरिया के इधर मिले उस शख्स ने का कि मौलाना क्या हुआ कह लगे वो उधर जाना है किश्टी नहीं आई दो गंटे से कहले लगे मौलाना पिर अल्ला का नाम लीजे बिसमिल्यल्य लीजे और उतर जाए दरिया में रास्ता दे देगा दरिया मौलाना ने का भई ये ऐसा होता थोड़ी है अल्ला हुआ अकबर वो शख्स जो मुसल्मान नहीं था उसने का कि मौलाना मैंने आपकी तक्रीर सुनी थी जब से आपकी तक्रीर सुनी मैं तो रोज ऐसे ही करता हूँ अल्ला का नाम लेता हूँ दरिया रास्ता दे देता है मैं चला जाता हूँ मौलाना ने का यही फर्द है करने में और कतनी में और करनी में यही फर्द है, कहने में और अमल में यही फर्द है अगर यह मेरी मिलत अमल करना सीख ले तो हर शख्स जहाद कर सकता है, हर शख्स करामत कर सकता है हमने तो बनाएं हैं समंदर में भी रस्ते हमने तो बनाएं हैं समंदर में भी रस्ते यूं हम को मिटाना कोई आसान नहीं है यूं हम को मिटाना कोई आसान नहीं है हर दर्पे जूके सर ये मेरी शान नहीं है एक शेर और आपकी नजरे अबर तो पूरी गजल ये आपकी नजरे अकसर लोग ये कहते हैं के नदवी हों मजाहिरी हों कास्मी हों ये रसूल से महबत नहीं करते हैं मेरे ख्याल है बिना सरकार की महबबत के तो एमान ही मकमल नहीं होता है नमाज ही मकमल नहीं होते है लेकिन गुरान करीम में है इनना शिर्क लजूल मुनाजीम महब्बत तो करते हैं शिर्क नहीं करते है एक साहब ने यह करता कि साहब सरकार ने फर्माया कि बहातर फिर्के होंगे उन में से एक जन्नत बे जाएगा ना जाने कौन सा जाएगा मैंने का मुझे मालू में कौन सा जाएगा कौन समन का जो एक को मानेगा एक खुदा एक किताब एक रसूल अल्ला ताला ने हमें दो कुरान अता किये जो अल्ला ताला ने कुरान में लिखा और बोलते में कुरान से हमें बतला दिया अल्ला की किताब कुरान बोलता वा कुरान मेरे सरकार की हदीसे यही तो है इमान और यही जन्नत में जाए वो जिसको बुजरगों की रिवायत ना रहे यार अभी दिल्ली में एक प्रोग्राम था अलहम दिल्ला आपने सुना होगा हजरत मौलाना जुल्फिकार सहाब नक्ष बंदी पीर जुल्फिकार नक्ष बंदी सही उल्फिकार नक्ष बंदी पूरी दुन्या में पचासो लाक मुरी थे अपने जामिय में पी उनका प्रोग्राम अमद कहता है जो उन्होंने दुआ कराई अल्ला हुआ अकबर लोग बेहोश हो गई क्या रिकत तारी थे उनकी किताबे पढ़िए उनका चेरा देखिए अलग लगएगा कि नूरानी शाफिया अच्या ऐसे होते हैं पीर अच्छा हम पीर जो है वो पीर मंगल गुदवालों को बना लेते है वो जिसको बुजर्गों की रिवायत न रहे याद उस शख्स की लोगों कोई पहचान नहीं है उस शख्स की लोगों कोई पहचान नहीं है हर दर पे जुके सर ये फरमाईश है यादराद कुछ और ना समझेगा आप ये कागस पे इन्होंने फरमाईश लिके दी मैं जेम में रख रहा हूँ वो जिसको बुजर्गों की रिवायत न रहे याद उस शखस की लोगों कोई पहचान नहीं है हर दर्पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है मुशारे की रिवायत नहीं लेकिन मैंने आपकी मुभबत को बोल की आके को नहीं दो चार उमीदों के दिये अभी है रोशन आप सब के दरफ से अबाद बाई की नज़ इसलिए के इनों ने इतना खुबसुरत मुशारा सजाया अबाद बाई की तरफ से ये शेर आपकी नज़ आपने माशालला वर्ल्ल कप के खुशी में ये मुशारा किया कुछ अगर कुछ ऐसा हो जाए कि वर्ल्ल कप जीतने वाले एडवर्टिज्मेंट में आना बंद कर दें तो मज़ा आजा अरबो रुपए के एडवर्टिज्मेंट करते हैं और अपनी टीम को हरा देते हैं हमारे हाँ का मास्टर है उसे भगवान कहते हैं सचिन तेंदुलकर मैंने सचिन तेंदुलकर को समस भेजा कि वर्ल्ल कप हम इसलिए जीते कि आपने सेंचिरी नहीं बनाई जब सचिन ने सेंचिरी बनाई हम मैं चार गए अपने लिए खेलता है मुल्क के लिए नहीं खेलता है और लोग उसे भगवान बनाया जो मुल्क के लिए खेलते हैं एहल एमान उन्हें वर्ड़ कप से निकाल दिया गया क्या कमाल है छोड़िए कोई बार की मैं कह रहा हूँ तो अल्ला मुझे और ताकत दे मेरे लिए दूआ कीज़ए दो चार उमीदों के दिये अब भी हैं रोशन माजी की हवेली अभी वीरा नहीं है माजी की हवेली अभी वीरा नहीं है हर दर पे जुके सरिय ये मेरी शान नहीं है आए एक शेर पता नी कैसिट में है के नहीं माहِ Rम्दान रम्दान आता है सब लोग इफ्तार का हम आप भी करते हैं करना चाहिए लेकिन ऐसा रोज़े इफ़तार का इतमाम ना किया जाए बार भाई जिसमें गेर शराई काम हो मालू हो कि मंतरी जी ने रोज़े इफ़तार का इतमाम किया उसमें नवे फिसरत रोजे खोर गए रोज़े दार कोई भी नहीं किया और जो दस फीसद रोजेदार गए आपने देखा हो गए कि मंतरी जी के साथ फोटो खिच्वा रहे है अरे अल्ला के बंदों ये रमजान है सियासत के कोई दुकान नहीं है आपका ये गुशनेगार छोटा भाई ये बताने की कोशिश कर रहा है कि रोजे में और फाके में क्या फर्क है इंशालला सलाम भी होगा अल्ला आपको सलामत रखे अब ये शेर सुन लीजिए अल्ला के है काम की तामील है लोगो मुलाइद फर्माइजरा शायद रमदान के हवाले से मुद्द के बाद ये शेर कहा गया अल्ला के है काम की तामील है लोगो ये फाका कशी मकसद रमदान नहीं है ये फाका कशी मकसद रमदान नहीं है हर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है दुन्या का बाहिद मख़ब है इसलाम जिसमें बतन से मुद्ध एमान का दरजा रखती है लेकिन शरीयत ने कुछ हदूत खायम कर दी है उन हुदूत के हवाले से आखरी शेर उसके बाद आपकी जहमते तमाम मैं तेरी महबत में गिरिफतार हूँ लेकिन मिलाईदा फॉर्माईदा सुनिये चे चाल मैं तेरी महबत में गिरिफतार हूँ लेकिन तुझको मैं खुदा समझू ये इमकान नहीं है तुझको मैं खुदा समझू ये इमकान नहीं है हर दर्पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है सामाने तिजारत मेरा इमान नहीं है बहुत बहुत शुक्रिया आई हुए सभी हजरात का मैं सुक्र गुजार हूँ कि आप लोगों ने बहुत ही हम अमारी आवाद पे टाइम दिया मैं सुक्रत गुजार अदा करता हूँ मलग जादा मैं जुरहमेस साब का और आज सभी हजरात का सुक्रत और आज इस मुसारे के समाथ करने के गोस्रा करता हूँ